Hello friends, welcome to technical TalkZ. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप fastag का balance kaise check कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि fastag का balance आप कैसे चेक कर सकेंगे। दोस्तों, आपको मालूम ही होगा कि फरवरी 2021 से fastag कंपलसरी इंडिया में हो गया है और अगर आपके पास fastag नहीं है और अगर आप टोल नाके पे जाते हैं तो आपको तीन सौ रुपये पेनल्टी देनी होगी। और आप दूसरी बार टोल नाके पे जाते हैं और आपके पास fastag नहीं है तो आपको पाँच सौ रुपया पेनल्टी के देने होंगे। अगर आप प्ले स्टोर से fastag की एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो वहां पर से आप अपने fastag का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका fastag एक्टिव है, डीएक्टिवेट है या फिर रिजेक्टेड है। आप fastag का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां पर से देख सकते हैं। और आप fastag का रिचार्ज कैसे आसानी से कर सकते हैं उस वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब हम वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि आपके fastag का balance kaise check करना है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपको fastag का balance check करना है तो उसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, यानी कि आप कोई एप्लीकेशन के थ्रू या फिर आप कहीं पर भी मैसेज करके fastag का balance नहीं चेक कर सकते, बल्कि आपको आपके fastag के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर से एक मिस्ड कॉल देना होगा। किस नंबर पर देना होगा मिस्ड कॉल, वो आप नोट कर लीजिए, triple eight four double three double three three one. आपको इस नंबर पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से मिस्ड कॉल देना है। मैं वापस से रिपीट करता हूँ, triple eight four double three double three three one. इस नंबर पर आपको आपके fastag के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर से सिर्फ एक मिस्ड कॉल देना है। तो आपके पास रिटर्न में एक वापस से मैसेज आ जाएगा जिसमें आपको आपका fastag का balance कितना है वो आपको बताया गया होगा। अगर आपके पास मैसेज नहीं आता है तो आप फिर से इस पर मैसेज कर सकते हो और दूसरी बार ट्राई कर सकते हैं, तो आपके पास मैसेज आ जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि आपके fastag का balance क्या है, कितना है और आपको रिचार्ज करवाने की ज़रूरत नहीं है या फिर नहीं है, उसके बारे में भी आपको पता चल जाएगा। दोस्तों, इस तरह fastag का balance check करने के लिए ये ज़रूरी है कि आपने अपने fastag के साथ अपना मोबाइल नंबर लिंक करवाया हो। अगर आपने लिंक नहीं करवाया है तो आपको मैसेज नहीं आएगा। तो दोस्तों, fastag का balance check करने का हाल में तो यही एक तरीका है। इसी तरीके से आप अपने fastag का balance check कर सकते हैं। अगर आपको इस तरीके से कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहां पर इसका सॉल्यूशन दूंगा। और अगर आपको fastag का रिचार्ज करवाना है तो आप वो कैसे कर सकते हैं उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और आपके fastag का स्टेटस क्या है, वो रिजेक्ट तो नहीं हो गया या फिर डीएक्टिवेट तो नहीं हो गया, वो अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको उस वीडियो की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को SUBSCRIBE करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।